फिल्मों के boycott होने के ट्रेंड पर vivek agnihotri ने दिया बड़ा बयान, बोले जनता को इडियट समझोगे तो boycott होगा ही। Hello friends, welcome back to Bollywood Nazar. Bollywood की एक के बाद एक कई फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अंधे मुंह गिर रही है। जहां बच्चन पांडे और सम्राट पृथ्वीराज के बाद रक्षाबंधन अक्षय कुमार की तीसरी फ्लॉप मूवी बन गई है, वहीं बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट आमिर खान की laal singh chaddha भी बॉक्स ऑफिस पर अपना जलवा नहीं दिखा पा रही है और जनता ने इस फिल्म को boycott किया है। एक इंटरव्यू में बॉलीवुड director vivek agnihotri ने boycott bollywood पर अपनी राय दी। उन्होंने कहा कि लीड कास्ट और अन्य कलाकारों को ऑडियंस के फीलिंग्स के प्रति संवेदनशील रहना चाहिए, उनका मजाक बिल्कुल नहीं उड़ाना चाहिए। आगे उन्होंने कहा कि boycott करना लोगों के इंडिविजुअल राइट्स हैं, लेकिन अब अगर आप मुझसे पूछेंगे कि boycott की स्थिति आई ही क्यों, तो अगर कोई टूथपेस्ट बेचने वाली कंपनी अपने ही ग्राहकों का मजाक उड़ाने लगे और बोले कि जो टूथपेस्ट का उपयोग करते हैं वो तो सब इडियट्स हैं, तो आप कितने दिनों तक उस टूथपेस्ट का इस्तेमाल करेंगे? नहीं ना। बता दें कि कुछ समय पहले करीना कपूर ने कहा था कि स्टार किड्स की फिल्में नहीं देखनी है तो मत देखो, आपको कोई जबरदस्ती कर रहा है क्या? विवेक ने करीना के इसी बयान को निशाना साधते हुए टूथपेस्ट का एग्जाम्पल दिया है। आगे उन्होंने कहा कि boycott तो कई फिल्मों का होता है। मेरी film the Kashmir files को बॉलीवुड ने, क्रिटिक्स ने, मीडिया ने, एग्जीबिटर्स ने, सब ने boycott कर दिया था, लेकिन अगर आपकी फिल्म ईमानदार है तो दुनिया की कोई ताकत उसे नहीं रोक सकती। तो दोस्तों, vivek agnihotri के इस बयान पर आपका क्या कहना है, कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल bollywood nazar को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।